दोसो लाश्ट वीडियो में हमने CSB Bank के Digital Account का फुल रिव्यू करके दिखाया था जहां पर Benefit, Eligibility, Criteria और Hidden Charges के बारे में पूरी जानकारी हमने आपको दी थी तो उस वीडियो में बहुत सारी कॉमेंट्स आ रहें थी कि सरम CSB Bank में Zero Balance Account Digital Process के तुरू कैसे Open कर सकते हैं दोसो सभी बैंकों में Account Open करने के बाद में फसलेटी आपको प्रवाइड कर आई जाते हैं बिल्कुल उसी तरह सेम आपको CSB Bank में भी वो सारी फसलेटी प्रवाइड कर आई जाते हैं जैसे Account Open करने के बाद में Mobile Banking शुरू कर सकते हैं वर्चुल डेविड कार मिलेगा जहाँ पर आप Google पर phone पर पे टिम जैसे application को यूज़ कर सकते हैं साथी इस account में आपको वीडियो के वाइसी की facility प्रवाइड कर आई जाती है सो आज की इस वीडियो में हम account open करने का पूरा complete process आपको बताने वाले वीडियो दोस्तों काफी useful है बस आपको वीडियो को पूरा देखना है साथी हो सके तो वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूर कर लेना है तो चलिए फिर हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं CSB bank में अगर आपको digital account open करना है तो इस page पर आएंगे इस page का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जब आप account open करेंगे और वीडियो को complete करेंगे तो यहाँ पर virtual debit card भी आपको देखने को मिल जाता है अब यहाँ पर account open करने के लिए आपको यहाँ पर एक option मिलेगा proceed to open account किलिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर बताएगी कि आपका mobile number CSB bank में register नहीं होना चाहे account open करने के लिए आपके पास pen card होना चाहे और आधार card के थुरू आपकी यहाँ पर KYC complete करी जाएगी तो done के option पर किलिक करेंगे तो यहाँ पर हमें पहले step 1 को complete करना होगा तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर अपना first name type करेंगे email id type करेंगे mobile number type करेंगे pen number type करेंगे अगर pen card नहीं है तो don't happen का option पर किलिक कर सकते हैं यहाँ पर जो आपके pen card पर नाम है वो type करेंगे और यहाँ पर आप पहले से कोई customer तो नहीं है CSB bank के यह इसके आपको यहाँ पर consent देना होगा then इसके बाद में continue so इसके बाद में यहाँ पर bank की तरफ से terms and conditions आपके सामने आ जाएंगी तो इना आप read कर सकते हैं then इसके बाद में accept करेंगे so दोसो इसके बाद में दोसो आप देखेंगे so दोसो इसके बाद में आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको आधार नंबर का option मिलेगा और virtual ID नंबर का option देखने को मिल जाएगा तो हमारे पास आधार कार्ड है तो इसलिए में यहाँ पर आधार नंबर टाइप करेंगे और जैसे दोसो यहाँ पर आप अपना आधार नंबर टाइप करते हैं तो जो आपके आधार कार्ड से mobile नंबर लिंक है उस पर एक OTP send की जाएगी OTP inbox में फिल करेंगे यहाँ पर किलिक करके एक अपने आप फोटो को अपलोड करेंगे दन इसके बाद में दोसो प्रोसीट के बटन पर किलिक करेंगे तो यहाँ पर दोसो देख सकते हैं कि आपके आधार कार्ड के मताबिक आपके पूरी personal information आजाएगी और जो अपने फोटो आपके अधार कार्ड पर होगी वो मिल जाएगी पूरी यहाँ पर आपका नाम डेटा उपर वगेरा सब कुछ आपको मिल जाएगा यहाँ पर title name automatic आजाएगा और आपका नाम feel हो जाएगा mother की option पर click करके यहाँ पर अपने mother का नाम type करेंगे इसके बाद में जब place को आप scroll down करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर married है या फिर unmarried है वो आप select कर लेंगे आपका place of birth क्या है आप कहाँ पर रहते हैं वो यहाँ पर type करेंगे यहाँ पर दोस्तों आपको address के लिए बोला जा रहा है तो अगर आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि are you resident at same address as maintenance above तो यहाँ पर दोस्तों यह बताए गया है कि अगर आपका आधार वाला ही address यही है तो आप यहाँ पर click कर सकते हैं और address को fill करेंगे अगर आपका address same ही जो आपका communication address है ठीके तो आप यहाँ पर no पर click कर देंगे तो आपको यह वाला address नहीं फील करना पड़ेगा ठीके और इसके बाद में proceed to other details के option पर click करेंगे तो इसके बाद में दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा जो आपके debit card पर नाम आएगा छपकर वो नाम यहाँ पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर आपकी highest qualification क्या है वो आप select करेंगे आपका profession क्या है select करेंगे आपका religion क्या है select करेंगे then यहाँ पर आपकी annual income पूछी जाएगी तो आपके annual income क्या है जैसे एक लाग या फिर एक लाग एक लाग से पांच लाग आपको select कर लेना है दन इसके बाद में दोसो बैंक की तरफ से यहाँ पर declaration आपको दिया जाएगा तो इस box पर check out कर देंगे और proceed to nominee details के option पर click कर देंगे तो कुछ ही तरीके से next interface आपके सामने आज जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं कि step 5 में पहुँच चुके हैं आप यहाँ पर बताएगा कि provide nominee details below तो यहाँ पर अगर आप अपने account में nominee को add करना चाहते हैं तो इस case में nominee का full name type करेंगे nominee का और जिनका आप account open कर रहे हैं दोनों का relation क्या है वो select करेंगे nominee की date of birth क्या है वो डालेंगे अब यहाँ पर आपको nominee address में तीन option देखने को मिल जाते हैं पहला मिलता है same as your permanent address अगर click कर देंगे तो वही address automatic fill हो जाएगा या फिर resident address तो आपने fill करा होगा तो वह भी automatic fill हो जाएगा अगर को other address है ठीक है तो क्या करना है आपको other की option पर click कर देना है और उस address को आपको fill कर देना है और इसके बाद में proceed to initial money deposit की option पर click कर देंगे देन इसके बाद में दोस्तो आप देख सकते हैं आपको आपके सामने कुछ ही सरीके सेंटरफेस आ जाएगा अब हम अपने channel पर CSB bank में zero balance account open करने का पूरा process हमने बता है लेकिन यहाँ पर दोस्तो इस account में क्या रहने वाला है कि आपको कुछ initial funding करना होगा जैसे कि दोस्तो 5000 कर सकते हैं 10,000 कर सकते हैं 25,000 कर सकते हैं इससे ज्यादा भी आप कर सकते हैं इसके लिए जो भी आपको यहाँ पर initial funding करनी हो वो यहाँ पर account number type करेंगे जो भी amount type करना हो type करेंगे और इसके बाद में proceed to pay के option पर click करेंगे दन इसके बाद में कुछ इस तरीके सेंटरफेस आ कर सकते हैं net banking के थुरू कर सकते हैं और यहाँ पर आप EMI के थुरू भी आप payment कर सकते हैं तो कैसे करना है payment mode आपको select कर लेना है दन इसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे add new card का section मिल जाएगा तो यहाँ पर payment करने के लिए card number आप add करेंगे expiry date डालेंगे CVV number डालेंगे आपका नाम मिल जाएगा और pay के option पर click कर देंगे तो यह payment आपकी CSB bank में initial funding आपकी successful complete हो जाएगी अब दोस्तों अभी जो आपने पूरा process देखा है CSB bank में digital तरीके से zero balance account open करने का पूरा process था जो कि हमने यहाँ पर आपको live दिखा दिया अब यहाँ पर दोस्तों आपको initial funding funding करनी होगी भले आप 5,000 रुपे की करो या 10,000 रुपे की करो अब जैसे दोस्तों यहाँ पर successful आप initial funding कर लेते हैं तो यहाँ पर video KYC का process आ जाता है video KYC को complete कर लेते है इस्टेंट ही दोस्तों आपका successful CSB bank में आपका zero balance account open हो जाता है हमने आपको इस video में पूरा process बता दिया I hope अगर आपको इस video में जानकारी सही लेगी है तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करने के साथ साथ सभी दोस्तों के पास video जरूर से share करना और अगर आप भी कोई आपके मन में doubt है तो आप comment करके पूछ सकते हो हम आपको reply जरूर देंगे तो फिर मिलते हैं दोस्तों next video में तब